Hello guys, welcome to my YouTube channel. मैं सीए Shammi Saluja. देखिए गाइस, बोर्ड पे टाइटल है how to get jobs in big four और मल्टीनेशनल कंपनीज। देखिए, हर वर्किंग प्रोफेशनल का एक ड्रीम डेफिनेटली होता है कि वो भी किसी मल्टीनेशनल कंपनी के साथ में एसोसिएट हो या बिग फोर के साथ में उसको काम करने का मौका मिले, स्पेशली कॉमर्स डोमेन के स्टूडेंट्स। मुझे बहुत सारे ऐसे कॉल्स आते हैं कि सर हम इंडस्ट्री का एक्सपोजर कैसे लें। आप में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जो सिंपल बीकॉम ग्रेजुएट स्टूडेंट हैं या एमकॉम कर रखा है या सीए इंटर स्टूडेंट हैं, और वो या तो सीए फर्म के साथ में काम कर रहे हैं या किसी मीडियोकर फर्म के साथ में काम कर रहे हैं। तो गाइस, एक बात मैं आपको बता दूं कि अगर आप चाहते हैं कि आपको कॉर्पोरेट के साथ में काम करने का मौका मिले, आप बिग फोर के साथ में काम करना चाहते हैं, आप फॉर्च्यून 500 कंपनीज के साथ में काम करना चाहते हैं, सो आपको भी कुछ ऐसा डेफिनेटली करना होगा जिससे कि आपकी क्रेडिबिलिटी बने। देखिए, नॉलेज भी है, समटाइम एक्सपीरियंस भी है, लेकिन आप कहीं ना कहीं क्रेडिबिलिटी को लैक कर रहे हैं। सो आपके क्रेडिबिलिटी कैसे आप एक शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में, देखिए मोस्ट ऑफ the students जो मुझसे जुड़ते हैं उनकी एज समटाइम 30 के ऊपर होती है और इवन 40-45 की एज वाले स्टूडेंट भी हमसे बात करते हैं कि सर हम ऐसा कौन सा शॉर्ट रन में कोर्स करें जिससे कि हमें बिग फोर में प्लेसमेंट मिल सके या किसी corporate like JP Morgan, Morgan Stanley, Nestle, Cadbury या जो कमर्शियल बैंक्स हैं। सो गाइज, आपके सामने कुछ शॉर्ट टर्म प्रोफेशंस के बारे में मैं आज डिस्कस करने वाला हूं, और स्पेशली इस वीडियो को जो बनाने का मेरा पर्पस है उन वर्किंग प्रोफेशनल्स जो कि अभी किसी मल्टीनेशनल कंपनी के साथ में काम नहीं कर रहे हैं, जो कि एक या तो सीए फर्म में है या सिंपल अकाउंटिंग कर रहे हैं, अकाउंट्स पेबल में है, अकाउंट्स रिसीवेबल में है, कुछ ऑपरेशंस में है। Because over the period एक एक्सपीरियंस जो मैंने गेन किया है और because we are in the international placement also, we had tied up with the various placement consultancy firms, so मैं आपको गाइड कर पाऊंगा कि आपके लिए इन सारे प्रोफेशन में से सबसे बढ़िया प्रोफेशन कौन सा हो सकता है। सो सबसे पहले देखिए, मैं यहां पे जो एड्रेस कर रहा हूं इस वीडियो के थ्रू, स्पेशली आप देखिए बीकॉम और एमकॉम और एमबीए आपने किया हुआ है, लेकिन आप किसी मल्टीनेशनल कंपनी के साथ में अभी काम नहीं कर रहे हैं, एक मीडियोकर फर्म जिसको कि एक सिंपल बहुत छोटे लेवल की फर्म है, और आपका भी ड्रीम है फॉर्च्यून 500 कंपनी। अब आपके सामने कोर्सेस बहुत सारे अवेलेबल हैं। देखिए, मैं आपको लॉन्ग टर्म की प्लानिंग नहीं बताऊंगा, इसीलिए मैंने यहां पर एक ACCA के कोर्स को मेंशन नहीं किया। ACCA थोड़ा सा एक वर्किंग प्रोफेशनल के लिए ये एक लॉन्ग टर्म कोर्स हो जाता है। तो sir, enrolled agent, diploma in IFRS, specially ACCA वाला diploma in IFRS, CPA, USCMA, which course is better for working professional जो कि सिंपल बीकॉम, एमकॉम या एमबीए जिन्होंने कर रखा है उनके लिए सबसे बढ़िया कोर्स क्या होगा? तो देखिए, मैंने ना दो कैटेगरी में यहाँ पे बीच में लाइन ड्रॉ कर देता हूं। तो सबसे पहले अगर आप इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, ये है specialization, specialization in the one field. सबसे पहले मैंने लिखा है, मैं सबसे जो टॉप रैंकिंग दूंगा वो मैं diploma in ifrs को दूंगा, इवन Enrolled Agent से भी ज्यादा। क्यों? क्योंकि Enrolled Agent एक स्पेशलाइज्ड जॉब है जो कि यूएस टैक्सेशन। अगर आप अपना करियर टैक्सेशन की फील्ड में यूएस कंपनी में स्टैब्लिश करना चाहते हैं तो आपको Enrolled Agent करना चाहिए, लेकिन यहां पर जो आपका डोमेन होगा ना वो बहुत रिस्ट्रिक्टेड होगा और केवल यूएस बेस्ड कंपनी या ऐसी कंपनीज जो कि यूएस में लिस्टेड है, मतलब क्योंकि यहां पे स्पेशलाइजेशन इन टैक्सेशन है तो आपके पास अपॉर्चुनिटी थोड़ी सी कम होगी, लेकिन कंपटीशन भी नहीं है उतना। मतलब Enrolled Agent है कि स्पेशलाइज, जहां पे जैसे अगर मैं बात करूं डॉक्टर है, एक हार्ट का सर्जन है, डेंटिस्ट है, तो वो स्पेशलाइज जॉब है। ऐसे ही यूएस टैक्सेशन के लिए Enrolled Agent. लेकिन देखिए हर कंपनी में अकाउंटिंग डेफिनेटली होती है, फिर वो मल्टीनेशनल कंपनी हो, कोई सी भी कंपनी, और अकाउंटिंग की प्रोफाइल में जॉब की वैकेंसीज बहुत होती हैं। मतलब ऐसी कोई सी मल्टीनेशनल कंपनी नहीं होगी जिसको ifrs के अकॉर्डिंग अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट नहीं बनाने होते हैं। तो ACCA का diploma in ifrs एक वो प्रोफेशन, और सबसे अच्छी बात बताऊं, एक पेपर, केवल एक पेपर, सिंगल एग्जाम, 50,000 का खर्चा, 50K में आप इसको क्या कर सकते हैं, कंप्लीट कर सकते हैं, और आपके पास जॉब की एम्पल अपॉर्चुनिटी। अब बहुत सारे ऐसे वर्किंग प्रोफेशनल जो कि प्रमोशन के लिए भी देख रहे हैं, जिनकी सैलरी 30 to 40 के बीच में है, तो ऑनेस्टली बताऊं, diploma in ifrs करके उन्हें हायर साइड जो आपका पैकेज है इंडियन कॉन्टेक्स्ट में 10 to 12 के ऊपर नहीं जा सकता।
Exceptions are there. देखिए जिंदगी में एक्सेप्शन कुछ लोगों के लिए तो कोई सीमा ही नहीं है, मतलब वो कुछ भी ना करे हो तो भी कर लेते। मैं एवरेज स्टूडेंट की बात कर रहा हूं, एक नॉर्मल बात कर रहा हूं कि अगर आपने diploma in ifrs कर लिया, फ्रेशर की सैलरी 35 to 40,000, experience है 10 साल 12 साल, अच्छी प्रोफाइल मिलती है, 10 to 12 lakh Delhi NCR metro cities में आपका पैकेज हो जाएगा, ये फैक्ट है। अब सर ACCA का diploma in ifrs की इंटरनेशनल, और सबसे अच्छी बात, अभी पहले ऊपर बात कर रहे हैं, Enrolled Agent और ACCA diploma in ifrs की जो रिकॉग्निशन है ना, वो इंटरनेशनल है। मतलब आपको, आप किसी भी कंट्री में चले जाइए, आपको diploma in ifrs के बेसिस पर जॉब 100% मिलेगी, चाहे दुबई हो, कतर हो, उसके बाद मैं स्पेशली बात करूं इंडिया की हर सिटी, चाहे 2 टायर सिटी हो, मेट्रो सिटी हो, ये प्रोफेशन में आपको जॉब हमेशा मिलेगी। और मैन्युफैक्चरिंग कंपनी आपको यूं हायर करेंगी, जो टेक्निकल, जो सीनियर। देखिए अब इसकी मैं तारीफ क्यों कर रहा हूं, क्योंकि देखिए जो हायरिंग पोजीशन पे होती है ना, वो चार्टर्ड अकाउंटेंट होते हैं। जैसे मैं एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हूं, तो पहले मैं इंडस्ट्री में था, सो जब मुझे अपने अंडर में किसी स्टाफ को रखना होता था ना, तो मेरी दो ही चॉइस होती थी। सबसे पहले जिसने diploma in ifrs कर रखा हो, पहली चॉइस। अगर मैं किसी को हायर कर रहा हूं, उसका इंटरव्यू ले रहा हूं, तो मैं एचआर को बोल देता था कि आप डिप ifrs वाले कैंडिडेट को का इंटरव्यू कंडक्ट कराइए। या मैं सीए इंटर को चूज करता था, लिटरली बोलूं सीए इंटर और डिप्लोमा, क्योंकि सीए इंटर मुझे मालूम है कि अच्छा काम करेगा, उसका टेक्निकली बहुत ज्यादा स्ट्रांग है, तो diploma in ifrs आपको हमेशा मौका मिलेगा मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में, आप कॉर्पोरेट्स में अच्छा, लेकिन आप बहुत सीईओ या सीएफओ लेवल तक नहीं पहुंच पाएंगे। इसी तरीके से Enrolled Agent का कोर्स आप कर लेते हैं तो आपका जो प्रोग्रेस है वो बिग फोर तक, यूएस बेस्ड कंपनी तक है। यहां पे भी आपका जो स्टार्टिंग पैकेज होगा वो 40K to 50K के आसपास होगा, 40K to 50K के आसपास आपका पैकेज स्टार्टिंग में लग जाएगा। कंपटीशन यहां बिल्कुल नहीं है, यहां आपको वर्क मतलब एक तो हाँ, Enrolled Agent की सबसे अच्छी ब्यूटी, 4 साल 5 साल काम करने के बाद ये मैं आपको कह रहा हूं कि आप फ्रीलांसिंग बेसिस पे इतना काम ऑब्टेन कर लेंगे कि आप अपने खुद की प्रैक्टिस स्टार्ट कर सकती है। मैं इस चीज को 100% दावे के साथ कह सकता हूं। इसमें इन्वेस्टमेंट 1 लाख रुपीस, 1 लाख रुपए में आपका Enrolled Agent हो जाएगा, यूएस बेस्ड कंपनी में आपका प्रमोशन हो जाएगा। अब नीचे आते हैं दो बड़े प्रोफेशन, एक है सीपीए, सर्टिफाइड पब्लिक अकाउंटेंट, certified public accountant, एक मैनेजमेंट अकाउंटिंग का प्रोफेशन। अब कई स्टूडेंट कंफ्यूजन में हैं कि हमें सीपीए करना चाहिए या यूएससीएमए करना चाहिए। तो सबसे पहले मैं बता दूं, अगर आप एक नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड से हैं, ऑपरेशन में काम कर रहे हैं, R2R में काम कर रहे हैं, पेबल्स में काम कर रहे हैं, और आपको इसके पहले कोई भी यूएस टैक्सेशन, ऑडिटिंग और अकाउंटिंग का एक्सपीरियंस नहीं है, गो विद the USCMA. आपका ये प्रोफेशन दो पार्ट में, केवल दो पार्ट्स हैं इसमें, और इसको आप within 1 year, less than 1 year क्या कर लेंगे, कंप्लीट कर लेंगे। तो अगर, लेकिन सीएमए की जॉब केवल आपको मल्टीनेशनल कंपनीज में ही मिलेगी, मेट्रो सिटीज में मिलेगी, 2 टायर सिटीज में मिल जाएंगी। लेकिन अगर मैं इसको सीपीए से कंपेयर करूं ना, तो आप पहली बात तो सीपीए में आपको वेरियस काइंड ऑफ वेंचर में इंटर करने का मौका मिलता है। लाइक ऑडिटिंग में आप आपका करियर बना सकते हैं, उसके बाद आप आपका अकाउंटिंग, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, टैक्सेशन में आप आपका करियर बना सकते हो। तो सीपीए आपको एक लाइसेंस देता है, you can start your own practice. और अगर आपको सीईओ या सीएफओ लेवल तक पहुंचना है और आप सर हार्डवर्क भी तो है, देखिए कितना हार्डवर्क करना पड़ेगा। यहां 4 पेपर हैं और यहां 2 पेपर हैं। लेवल ऑफ टफनेस दोनों में बहुत डिफरेंट है। सीपीए एज कंपेरेटिवली सीएमए के कंपैरिजन में थोड़ा सा हार्ड होगा, थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा। तो यहां पर आपको जो टाइम लगेगा ना, आपको 12 से 18 महीने भी लग सकते हैं। एवरेज में बात करूं तो सीपीए के लिए 15 महीने आपको, 15 टू 18 मंथ आपको लगेंगे। अब सर कुछ लोग तो 7 महीने में भी कर लेते हैं, कुछ लोग एक्सेप्शन तो क्या है, वो बिल्कुल रणछोड़ दास हैं, बहती हवा सा था वो, मतलब जो उनकी बात नहीं कर रहे हम बात कर रहे हैं यहां पर एवरेज नॉर्मल ह्यूमन बीइंग जो कि अपनी 9 to 5 job भी करना चाहता है, प्लस अपनी वर्किंग के साथ में अपने प्रोफेशन को भी कंटिन्यू करना चाहता है। तो सीपीए पे आपको 12 से 15 महीने का टाइम लग जाएगा। सीएमए आपका लेस देन 1 ईयर में हो जाएगा। दोनों में इन्वेस्टमेंट में भी डबल का फर्क है, ये 1,50,000 में हो जाएगा, ये आपका 3 लाख में हो जाएगा। और ये सभी प्रोफेशन में से किसी एक भी प्रोफेशन को करके आप मल्टीनेशनल कंपनीज में जॉब को 100% अचीव कर सकते हो। ये मैं आपको कागज पे लिख के दे सकता हूं, I can give on a piece of paper कि अगर आपने इन चारों में से एक भी प्रोफेशन को पास कर लिया, और ऐसा आपके पास नहीं होगा कि आपको जॉब नहीं मिल रही। और मैं यहां पे हमारी टीम से आप बात कर सकते हैं, अगर इन चारों में से आपने एक भी प्रोफेशन किया हो और आपको जॉब नहीं मिल रही, आप हमारे पास आइए, हम आपका प्लेसमेंट करा के देंगे, मैं आपको अश्योर कर रहा हूं।
ये चारों में से एक भी प्रोफेशन आपके पास है और आपको जॉब नहीं मिल रही है, ऐसा हो ही नहीं सकता कि एक प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन को करने के बाद आपको जॉब ना मिलेगी। 100% आपको जॉब मिलेगी, आपके पास इन चारों में से एक प्रोफेशन हो। अब सर ये बीकॉम और एमबीए और मैंने चार्टर्ड अकाउंटेंट के लिए इसलिए नहीं लिखा क्योंकि they have already professional degree, company secretary, CA में they have already. लेकिन जो बीकॉम एमकॉम जो एक लाला कंपनी में, सीए कंपनी में 20,000 25,000 में काम कर रहे हैं और उनको मतलब ह्यूमिलेट किया जा रहा है, उनको सही तरीके से ट्रीट नहीं किया जा रहा, तो आपके पास आपको गाइस क्या करना पड़ेगा, स्किल को इंप्रूव किए बिना आप कभी भी सक्सेस नहीं पा सकते, ये मैं आपको लिख के दे रहा हूं। और स्किल आपको इंप्रूव करनी ही पड़ेगी। और स्किल कैसे आती है? एजुकेशन से। आप बताइए, मैं अगर एक चार्टर्ड अकाउंटेंट नहीं होता तो क्या आप मेरा ये प्रेजेंटेशन देख रहे होते? क्या मैं इसके पहले जॉब करता था, क्या मुझे जॉब मिलती? तो क्या बीकॉम पे आपको मिलेगी जॉब 25,000 30,000, लेकिन आपको मैनेजरियल पोजीशन पर कोई भी हायर नहीं करेगा। सो आपके पास स्किल आपको कंसिस्टेंटली इंप्रूव करनी पड़ेगी। और स्किल के साथ साथ एक बात, इतने लंबे समय के प्रोफेशन, कई बार एक साल तक अपने आप को मोटिवेट रखना बड़ा मुश्किल काम होता है। तो अगर आपको इन प्रोफेशन को पास करना है ना, तो बिल्कुल जैसे ही अर्जुन है ना, अर्जुन की निगाह उसके लक्ष्य के ऊपर थी, बस ऐसे ही आपको क्या है करना होगा। आपका फोकस लूज नहीं होना चाहिए। अगर आपका फोकस बरकरार रहता है, और इसके लिए आपको फोकस के साथ साथ एक अच्छे मेंटोर की रिक्वायरमेंट डेफिनेटली होगी। वो मेंटोर आपका कोई भी हो सकता है, आपका टीचर हो सकता है, आपका फ्रेंड हो सकता है, आपके फैमिली मेंबर में हो सकता है। फोकस, बिलीव और मेंटोरशिप एक अच्छा मार्गदर्शन जीवन में आपको डेफिनेटली आगे बढ़ा सकता है। और वो वर्किंग प्रोफेशनल्स जो जीवन में स्ट्रगल कर रहे हैं, मैं आपसे कह रहा हूं, केवल एक साल की आप 1 ईयर, ये 2021 चल रहा है, केवल जिंदगी में एक साल आप अपने ऊपर दे दीजिए डेडिकेशन के साथ में। मैं आपको लिटरली बोल रहा हूं, आपकी जो आज सिचुएशन है ना, उसमें 100% इंप्रूवमेंट आएगा, लेकिन आपको स्किल को इंप्रूव करना पड़ेगा, सर्टिफिकेशन को ऑब्टेन करना पड़ेगा। आज इंटरनेशनली, आज देखिए वर्ल्ड ग्लोबलाइज है, कितनी सारी मल्टीनेशनल कंपनी इंडिया में काम कर रही है, इंडियन कंपनी बाहर काम कर रही है, वर्क फ्रॉम होम का कल्चर है। सो आपके पास मैं कह रहा हूं अपॉर्चुनिटी भरी पड़ी है, मतलब इतनी अपॉर्चुनिटीज हैं, लेकिन हमारी जो स्कूलिंग है, जो हमारी एजुकेशन है, वो ओल्ड थॉट ऑफ स्कूल की है। आप अपनी स्किल को इंप्रूव कीजिए। ये सीए शम्मी सलूजा का सिग्नेचर के साथ में आपको कमिटमेंट है।
कि आप इन प्रोफेशन में से किसी एक भी प्रोफेशन को अचीव कर लेते हैं, आपका जो ड्रीम है ना, जो आपका ड्रीम है, ये कंपनीज देख लीजिए, ये जो बिग बिग कंपनीज है, इनमें से किसी भी एक कंपनी में आपका प्लेसमेंट 101% हो जाएगा। ये सीए शम्मी सलूजा का आपको 100% रिटर्न कमिटमेंट है और we are ready to help you. आप इस प्रोफेशन को, इन प्रोफेशन को डेफिनेटली अचीव कर सकते हैं। केवल अपने आप से आपको एक साल वादा करना है कि सर हम एक साल एक फोकस के साथ में काम करेंगे और डेफिनेटली मैं आपको कह रहा हूं ये प्रोफेशन आपकी पूरी जिंदगी बदल सकता है, आपको एक अच्छे लेवल पर जॉब दे सकता है। और देखिए जीवन में आप सीखेंगे उसके बाद आप बड़े लेवल के कोर्सेज कर सकते हैं, लेकिन स्टार्टिंग करने के लिए एक BCom degree is not sufficient, not sufficient. BCom MCom में क्रेडिबिलिटी नहीं है, आपने वो चीजें अच्छे से नहीं पढ़ी और आपका खुद का कॉन्फिडेंस भी नहीं है। सो गाइस, होप सो आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज सब्सक्राइब the channel ताकि आपको इंटरनेशनल कोर्सेज से रिलेटेड सारे नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम्स मिलते रहें। Thank you for watching this video, thank you very much.